डिस्को डांसर के निर्देशक ने mithun chakraborty को याद करते हुए कहा कि सेट पर वे लगभग रो पड़े थे, कैसे वो परेशान रहते थे। फिल्म निर्माता bsubhash ने mithun chakraborty के दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीतने पर अपनी प्रतिक्रिया को याद किया। निर्देशक ने कहा कि उन्हें हमेशा से पता था कि मिथुन एक दिन बड़े स्टार बनेंगे। सोमवार 30 सितंबर को mithun chakraborty को सिनेमा में भारत के सर्वोच्च सम्मान दादा साहब फाल्के पुरस्कार के नए प्राप्तकर्ता के रूप में घोषित किया गया। दिग्गज अभिनेता ने लगभग पांच दशकों के करियर में कई भारतीय भाषाओं में 350 से अधिक फिल्मों में काम किया है,
इतना आसान नहीं। गरीबों के पसीने की एक एक बूंद में मिलकर ये मिट्टी अब पत्थर बन गई है।
लेकिन उन्हें मुख्य रूप से डिस्को डांसर, कसम पैदा करने वाले की और डांस डांस जैसी फिल्मों के साथ बॉलीवुड नायक की छवि को फिर से स्थापित करने के लिए याद किया जाता है, जिनमें से सभी संयोग से bsubhash द्वारा निर्देशित थी। न्यूज 18 के साथ एक विशेष बातचीत में अनुभवी निर्देशक, जिन्होंने चक्रवर्ती को उनकी पहली व्यावसायिक सफलता दिलाई, अभिनेता की बड़ी जीत पर अपनी खुशी व्यक्त करते हैं। मैंने राष्ट्रीय मीडिया को रिपोर्ट करते हुए देखा कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार डिस्को डांसर को दिया गया है। ऐसा लगता है कि हमारी फिल्म ने यह बहुत बड़ा सम्मान जीता है, हंसते हुए कहते हैं। मैंने उन्हें एक संदेश भेजा और उन्होंने जवाब दिया, यह कहते हुए कि मैंने उनके लिए जो कुछ भी किया है उसके लिए वह आभारी है। हमारे बीच एक बेहतरीन रिश्ता है, सुभाष कहते हैं, जिन्होंने तकदीर का बादशाह में मिथुन का भी निर्देशन किया था। इस बारे में बात करते हुए कि उन्होंने चक्रवर्ती को क्यों चुना,
जिंदगी ये जिंदगी है प्यार के लिए।
जो उस समय तक बहुत प्रसिद्ध नहीं थे, तकदीर का बादशाह में सुभाष कहते हैं, हमारे निर्माता राम दयाल इसके लिए बहुत उत्सुक नहीं थे, इसके बावजूद मैंने उन्हें फिल्म में लिया। लेकिन मैंने उनसे कहा कि मिथुन अन्य अभिनेताओं से बहुत अलग है, उनका चेहरा और व्यक्तित्व एकदम अलग था। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान चक्रवर्ती ने सुभाष से अपनी चिंता व्यक्त की कि उनका करियर शायद उस तरह से आगे न बढ़े जैसा वे चाहते थे। आगे क्या हुआ यह बताते हुए सुभाष कहते हैं, एक दिन मैंने देखा कि वह बहुत परेशान और मुश्किल में लग रहा था। जब मैंने पूछा तो मिथुन ने लगभग आंसुओं में कहा कि इतनी मेहनत करने के बावजूद उसके करियर में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है और वही चक्र दोहराया जा रहा है। मैंने उस समय उससे कहा कि मेरे दिमाग में एक स्क्रिप्ट है जो उसे एक बड़ा स्टार बना सकती है। वह फिल्म थी डिस्को डांसर, और यहीं से चक्रवर्ती के इर्द-गिर्द उत्साह की शुरुआत हुई। जब मैंने उन्हें शीर्षक के बारे में बताया तो मैंने उनकी आंखों में चमक देखी। नाम ने उन्हें कुछ ऐसा महसूस कराया कि वे फिल्म करने के लिए तैयार हो गए। मैं भी उस समय एक स्ट्रगलिंग डायरेक्टर था, मेरे नाम पर बहुत ज्यादा सफलताएं नहीं थी। उन दिनों हर शुक्रवार को स्क्रीन नाम से एक अखबार निकलता था, वे याद करते हैं।
आंधी तूफान और एडवेंचर्स ऑफ टार्जन के निर्देशक आगे कहते हैं, स्क्रीन के लोगों को मेरा काम पसंद आया और उन्होंने एक लेख प्रकाशित किया, bsubhash mithun chakraborty अभिनीत डिस्को डांसर का निर्देशन करेंगे। जब यह रिलीज हुई तो मुझे लगा कि फिल्म को लेकर पूरे देश में उत्सुकता और उत्साह है। मैंने इसके लिए पूरी कोशिश की। मुझे याद है कि शक्ति सामंत ने मुझसे कहा था, इतना पैसा, इतना बड़ा सेट लगाकर रखा है। सुभाष को खुशी है कि डिस्को डांसर के निर्माताओं ने फिल्म के साथ एक मौका लिया। हालांकि रिलीज के बाद यह तुरंत पैसा कमाने वाली फिल्म नहीं बन पाई। समय के साथ इसने गति पकड़ी और मॉस्को फिल्म फेस्टिवल में इसकी स्क्रीनिंग के बाद वर्ल्ड में प्रशंसा हासिल किया। रूसियों ने इसे स्वीकार किया और यह पूरी दुनिया में बहुत लोकप्रिय हो गया। मिथुन की दादा साहब फाल्के पुरस्कार के बारे में मीडिया द्वारा लेखों में जिन छह या सात फिल्मों का उल्लेख किया गया, उनमें से चार मेरी है। वह आज भी मेरा सम्मान करते हैं। कुछ समय पहले बप्पी लाहिरी को समर्पित एक कार्यक्रम में मिथुन ने मुझे देखा, खड़े हुए और मेरे पैर छुए। उन्होंने सभी से कहा, मैं आज जो कुछ भी हूं वह bsubhash की वजह से हूं।